tweencraft app में लोगो को कैसे रिमूव करें, उसमें जो लोगो आता है उसको कैसे हटाएं। तो यहाँ पे आप एक वीडियो क्लिप देखिए, उसके बाद मैं आपको बताती हूँ। तो आप यहाँ पे एक जो वीडियो देख रहे हैं, इसमें आप देखेंगे कि नीचे की तरफ जो मैं आपको दिखा रही हूँ, यहाँ पे एक हमें लोगो दिख रहा है जिस पे ट्वीन मैजिक लिखा हुआ है, मतलब कि ये यूज़र नेम है। तो ये किस तरह से रिमूव होता है और आप किस तरह से अपनी वीडियो से ये हटा सकते हैं, मैं वही बताने वाली हूँ। तो इसके लिए सबसे पहले आपने tweencraft में आ जाना है। यहाँ पे मैंने अपना tweencraft app को खोल लिया है। उसके बाद आपने कैरेक्टर या फिर background वाले ऑप्शन में से किसी एक ऑप्शन में जाना है। तो यहाँ से मैं कैरेक्टर वाले ऑप्शन में जाऊँगी। इस वाले ऑप्शन में जाने के बाद आप ऊपर की तरफ देखेंगे एक ऑप्शन दे रखा है रिन्यू एंड अपग्रेड का, तो इसी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। रिन्यू एंड अपग्रेड वाले ऑप्शन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे कुछ ऐसा इंटरफेस हमारे सामने आता है। उसके बाद आप देखेंगे कि यहाँ पे हमारे सामने चार ऑप्शन दे रखे हैं जो कि free, basic, pro and premium है। नीचे की तरफ आप स्क्रॉल करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पे हमें काफ़ी सारे ऑप्शन साइड से दिख रहे हैं। Character, design, background, stickers, background music, sound effect, add text and काफ़ी सारे यहाँ पे हमें ऑप्शन दिख रहे हैं जो कि हमारे ऐप के अंदर ही हैं ये सारे ऑप्शन। एंड उसके बाद नीचे की तरफ आप देखेंगे यहाँ पे हमें एक ऑप्शन दिख रहा है लोगो फ्री। तो जो हमें यहाँ पे ऑप्शन दिख रहा है लोगो फ्री, आप देखेंगे कि ये फ्री में नहीं है, बेसिक में भी नहीं है एंड प्रो में भी नहीं है। तो ये जो ऑप्शन अवेलेबल है ये प्रीमियम वाले ऑप्शन में है। तो मतलब कि अगर आपको लोगो फ्री, अगर आपको अपने वीडियो से लोगो हटाना है, आपको अपने वीडियो से लोगो रिमूव करना है, तो आपने यहाँ पे प्रीमियम वाला बाय करना होगा जो कि एक मंथ का यहाँ पे 1650 में है। एंड आप देखेंगे कि जो हमारा वन ईयर का है वो है हमारे यहाँ 13,800 का। अगर आप अपनी वीडियो से लोगो रिमूव करना चाहते हैं तो आपको प्रीमियम वाला बाय करना पड़ेगा जो कि वन मंथ का मैंने आपको बता दिया 1650 का है एंड वन ईयर का यहाँ पे हमारा 13,800 का। तो इसी तरीके से आप अपनी वीडियो से लोगो हटा सकते हैं। इसके अलावा कोई और ऑप्शन नहीं है हटाने का। एंड ये ऑप्शन सिर्फ आपको प्रीमियम में ही मिलेगा। कोई जैसे कि हमें हमें यहाँ पे फ्री, बेसिक एंड प्रो दे रखे हैं, इनमें ये ऑप्शन हमें नहीं मिल रहा है, ये आपको सिर्फ प्रीमियम में ही मिलेगा। तो अगर आपने अपनी वीडियो से लोगो हटाना है तो आपने ये वाला पैकेज बाय करना पड़ेगा जो कि प्रीमियम में दे रखा है। इसका प्राइस तो मैंने आपको बता दिया। एंड कैसे बाय करना है, आपने परचेज़ वाले ऑप्शन पे क्लिक करके, आपने अगर नहीं जानते कैसे बाय करते हैं तो मैं लिंक दे दूंगी डिस्क्रिप्शन में, आप देख सकते हैं कि किस तरह से बाय करते हैं कोई भी प्लान। आई होप आपकी वीडियो समझ में आ गई हो एंड आपको वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर कर देना एंड वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कर देना। कोई डाउट हो तो कमेंट में पूछ सकते हैं।